Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, काफ़ी लोगों को डाउट रहता है, जैसे अभी IBPS SO का जो है एडमिट कार्ड आउट हो चुका है। सो एग्ज़ाम जो है, प्री का एग्ज़ाम जो है वो थर्टी फर्स्ट को होना है। फर्स्ट शिफ्ट में जो है आपका लॉ ऑफिसर, राजभाषा, आईटी और जो एग्रीकल्चर है वो सेकंड शिफ्ट में एग्ज़ाम होना है। सो, काफ़ी लोगों को ये डाउट रहता है कि प्री के एग्ज़ाम में जो है हमें क्या क्या डॉक्यूमेंट जो है वो लेकर जाना है, क्योंकि अभी S B I P O का एग्ज़ाम भी हुआ था और काफ़ी लोगों ने ये गलती करी थी कि मतलब ये वाली डॉक मतलब काफ़ी डॉक्यूमेंट नहीं लेके जाते, जिसकी वजह से उन्हें निकाल दिया जाता है, ठीक है, जो लाइन लगती है ना एग्ज़ाम के लिए। सो, मैं आपको सब बताने वाली हूँ क्या क्या लेके जाना है। सो, ये डॉक्यूमेंट ज़रूर अपनी रेडी रखिएगा एग्ज़ाम से पहले। सो गाइस देखो, इसके अंदर आपको टू पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ्स लेके जाने हैं। एक तो फ़ोटो आपका एडमिट कार्ड पे लगेगा, जो भी फ़ोटो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पर लगाया होगा वही फ़ोटो आपको लेकर जाने हैं। एडमिट कार्ड लेकर जाना है, ओरिजिनल आईडी लेकर जानी है और उसकी फ़ोटोकॉपी। ओरिजिनल आईडी कुछ भी हो सकती है, आपका पैन कार्ड हो सकता है, आधार कार्ड हो सकता है, वोटर आईडी हो सकती है, ठीक है, जिसमें आपका एड्रेस होगा या नेम होगा, ठीक है। सो ये लेकर जाना है, इसकी फ़ोटोकॉपी भी लेकर जानी है और ओरिजिनल भी लेकर जाना है, क्योंकि अभी की बात करें तो अभी S B I P O exam हुआ था, तब मैंने एक लड़की को देखा था कि उसने जो है ओरिजिनल आईडी की फ़ोटोकॉपी नहीं कराई थी, सो जिसकी वजह से उसे निकाल दिया गया था। दोबारा से वो फ़ोटोकॉपी करा के लेकर आई। सो गाइज़ ये गलती मत करना, जिसकी वजह से मतलब क्या होता है, टेंशन हो जाती है और इसका इफेक्ट जो आपके एग्जाम पे देखने के लिए मिल जाता है। सो गाइज़ ये डॉक्यूमेंट ज़रूरी है, ध्यान से इन्हें रख लेना, ठीक है। और आजकल कोविड वाला फॉर्म वगैरह चेक नहीं होता, लेकिन आप लेकर चले जाइएगा उसे फिल करके, क्योंकि एग्ज़ाम सेंटर वेरी करता है, हो सकता है किसी को देखना हो, ठीक है। वैसे आजकल मास्क भी कंपलसरी नहीं रहा। सो गाइज़ ये सब आपको DOCUMENTS जो है लेकर जाना है। एक तो आपको टू पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोज़, ठीक है, जिसमें एक तो ऑलरेडी उस पर लगा हुआ होगा, मतलब वो जो आपका एडमिट कार्ड पे लगा हुआ होगा वही आपको लेकर जाना है, जो आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम यूज़ किया था। एडमिट कार्ड लेकर जाना है, original ID proof and one photo copy, मतलब आईडी की, ठीक है। सो आई होप आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि क्या क्या लेकर जाना है। सो इन DOCUMENTS को ऑलरेडी पहले ही तैयार करके रखिएगा। सो आई होप आपका डाउट जो क्लियर हो गया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.